इंडिया में इस वक्ष हजारों multi-level marketing companies operate कर रही हैं जिसमें से कुछ जिन्विन है और बहुत सारी ऐसी companies हैं चुकी scam कर रही है दिए पास में भी एसी बहुत सारी companies है जिन्नों ने पुबिक के साथ में बहुत बढ़ा scam किया उसके बाद में या तो वो कंपनी बंद हो गई यह उनके जो नस्ते उन्होंने सारा पैसे खटा किया पब्लिक का और भाग गए और जब इस तरह के स्कांस बहुत ज्यादा भढ़ गया है तो गर्मेंट अप इंडिया ने बहुत अच्छा स्थेफ आया पब्लिक वेलपेर के आपने आगे अपने फ्रेंज को और रेलेटिव को रिकमेंड किया जब रिकमेंड किया तो उस कंपनी को प्रॉफिट हुआ तो उस प्रॉफिट मेंसे कुछ परसेंटेज उस कंपनी ने उस इंसान को दिया जिसने उस प्रड़क को रिकमेंड किया अगर इसी तरह से इस ब बलकि पैसा कमाना है, यहां तक कि उनको प्रडक्स के कोई लेना देना ही नहीं है, तो यह एक complete scam है, जिसको government ने पूरी तरह से ban किया हुआ है, और इस structure में कुछ लोगों का तो फायदा होता है, बाकी लाखों लोगों के पैसे दूब जाते हैं, मैं आपको एक real life example देता हूँ, उससे आप जाधा अच्छे से समझ पाएंगे, पर example एक company है, जहां पर 10 लाख लोगों ने जॉइन किया हुआ है, उसकी साल की turnover है 100 करोण, वहाँ पर अलग अलग तरह के plans होते हैं, कहीं पर होता है कि आपको आगे तीन लोगों को join करवाना है, कहीं पर होता है binary plan, यानि कि आपको आगे दो लोगों को join करवाना है, बट इन सारी companies को बोलते हैं direct selling companies, तो यह जो direct selling companies होते हैं, यह अपने direct selling network में 30 से 50% के बीच में पैसा distribute करती है, average हम कह सकते है 40%, 100 करोण में से 40 करोड रुप चला गया इस company के distribution network में, अभी हम उन सुनने में बहुत बढ़ा लगता है, 40 करोड रुप, और जो भी कोई नया member उस company को join करता है, उसके mind में यह होता है कि अगला करोड पती में हूँ, but अब एक बार practically देखते हैं, कि अगर वो company चाहे भी, तो क्या सबको लगपती करोड पती बना सकती है, जातर क्या होता है कि इन companies में आप एक pattern देखोगे, हर company का कोई न कोई एक face होता है, वो एक इनसान stage पर आ करके खड़ा होता है, वहाँ पर वो इनसान आ करके stage पर सबके सामने अपनी income को share करता है, और सब को बताता है कि उसके पास में कौन सी गाड़ी है, जातर इन लोगे पास में Mercedes होती है, Mercedes कभी कोई चोटा-मोटा-मोटा नहीं, तीन करोड का, चार करोड का, इसके अलावा वो इनसान बताता है कि मैं कितना पैसा कमा रहा हूँ इस कंपनी से, जो लाखों में नहीं होता है, बलकि करोड़ों में होता है, यानि वो इंसान स्टेज़ पर आ करके सब के सामने बोलता है कि मैं महीने का एक करोड रुपए कमा रहा हूं इस कंपनी से लोग वहां पर बैठ करके तालिया बजाते हैं वो जो तालीब बजा रहे हैं उनको यह नहीं पता है कि वह एक करोड रुपए आ कहा से रहा है इन लोग इसे होते हैं जो महीने का लाको रुपए कमारे उते हैं बैसिक सी कैलकुलेशन कापनी में जो बांकी के लोग है यानि दस राक लोग हैं उनके हाट पर बैठा है और 30 करोड मिला अब मैं मान लेता हूं उस company का payout है 50% तो बचा कितना 8% 8 करोड रुपे यह 8 करोड किसी हाथ में आया बाकी के जो 10 लाट लोग है उनके हाथ में तो एक इंसान के हाथ में आता है 80 रुपे साल का अब यहां पर समझने वाली बात यह है कि जो 80 रुपे है यह calculation के लिए एक average है बट ऐसे एक्चल में नहीं होगा एक्चल में क्या होगा किसी की हाथ में हो सकता है 8000 भी आगया किसी की हाथ में कुछ भी नहीं आया तो मैं कोई नहीं होता आपको बोलने वाला कि आपको सारी calculations करके चलना है कि आपने कितना पैसा और कितना टाइम लगाया और साल के एंड में आपके पैसा कमाने की possibility क्या है यानि कि अगर उस कमनी में 10 राक लोग है और को एक इंसाना करके बोल रहा है कि मेरे पास में 3 करोड की गाड़ी है और 1 करोड रुपे में महीने का कमा र है क्योंकि वह पैसा वो जो इंसान कमा रहा है वह आपकी जेव से आने वाला है